अब इस पार्ट में हम देखते हैं कि जब कैट गर्ल और निंग रोंग रोंग अपना फिफ्थ टेस्ट दे रही थी तो उनका सामना मरमेड वुमेन से होता है और काफी लंबी फाइट के बाद कैट गर्ल और निंग रोंग रोंग मिलकर मरमेड वुमेन को हरा देते हैं। लेकिन यहाँ तो इन्होंने मरमेड वुमेन को हरा कर अपना एग्जाम पास कर लिया था, लेकिन टैंग शैंग की बॉडी के अंदर कुछ होने लगता है। टैंग शैंग ने अपनी बॉडी के अंदर कुछ स्ट्रेंज नोटिस किया था और उसे पता चलता है कि उसके अंदर की जियोन तियान स्ट्राइक की सेल्फ प्रोटेक्शन उसके अंदर के ब्लू सिल्वर एम्परर के ऑरा से लड़ने लगी है। उसे समझ नहीं आता कि उसके अंदर ये दो एनर्जी आपस में क्यों लड़ रही हैं और वो इसी सोच में पड़ ही रहा था कि तभी मरमेड वुमन कैट गर्ल से बातें करने लगती है और उसे पूछती है कि तुम इसे एब्जॉर्ब क्यों नहीं कर रहे हो। बेसिकली वो कैट गर्ल से स्पिरिट रिंग को एब्जॉर्ब करने को कह रही थी। वो उसे कहती है कि तुम इसे अभी एब्जॉर्ब करो, क्योंकि अगर एब्जॉर्ब करते वक्त कोई गड़बड़ होगी तो सीक्रेट टोटम की पावर तुम्हारी रक्षा करेगी। कैट गर्ल उनकी बात मानते हुए उसको एब्जॉर्ब करने लगती है और अब मरमेड वुमन अपनी बांसुरी से गाना बजाना शुरू करती है और उसके गाना बजाते ही वहाँ आसपास पेड़ पौधे उग जाते हैं और कैट गर्ल के आसपास एक शील्ड क्रिएट हो जाती है। वो क्योंकि थोड़ी मजाकिया किस्म की है, इसलिए वो अब मैच का बदला लेने का डिसाइड करती है और टैंग शैंग से कहती है कि वो तुम ही थे जिसने मैच के दौरान मुझे फ्लूट बजाने नहीं दी थी, तुम बहुत ज्यादा बुरे हो। वो अपने टेलीपोर्टेशन का स्किल का यूज करते हुए टैंग शैंग को अपने पास बुला लेती है और उसे कहती है कि क्या तुम मुझे चैलेंज करना चाहोगे। टैंग शैंग उनको ग्रीट करता है और उनसे रिस्पेक्ट से बात करते हुए कहता है कि मैंने सुना है कि आपकी नाइन्थ स्पिरिट रिंग बहुत ज्यादा ताकतवर है। आपकी ninth spirit ring demon tiger whales के झुंड को भी पीछे धकेलने में सक्षम है। वो उनको दूसरा ऑफर देता है और कहता है कि क्यों ना हम एक दूसरे पर अटैक करें ही ना, तुम मुझे अपना गाना सुनाओ और अगर मैं तुम्हारे गाने को सुन पाऊँ तो तुम मुझे पास कर दो। अब जैसे ही वो ये कहता है, निंग रोंग रोंग उसके पास आती है और उसे बताती है कि मिस्टर ताई ने उसे बताया है कि सभी ग्रैंड ओशन सी मास्टर में से इस बांसुरी का अटैक सबसे ज्यादा घातक है। जब कोई इस बांसुरी को सुनता है तो वो इससे बचाव करने की सोच भी नहीं पाता, वो सीधा मारा जाता है। मरमेड वुमेन भी अब सोचती है कि भले ही मैं हार गई हूँ, लेकिन मेरी सोल पावर बिल्कुल भी कम नहीं हुई है। भले ही टैंग शैंग के पास गॉड ऑफ ओशन की लाइट क्यों ना हो, वो फिर भी मेरे सॉन्ग से इम्यून नहीं है। टैंग शैंग अब मरमेड वुमन के पास आता है और कहता है कि मैंने कभी किसी ग्रैंड Soul Land मास्टर को नहीं देखा है जो साउंड वेव को अपने अटैक की तरह यूज करता है। मैं इस एक्सपीरियंस को हमेशा याद रखूंगा क्योंकि इससे मुझे एक अलग तरह के ओपोनेंट से लड़ने का एक्सपीरियंस और कॉन्फिडेंस मिलेगा। मरमेड वुमन टैंग शैंग के पास आकर कहती है कि अगर तुम ऐसा ही चाहते हो तो मैं तुम्हारी इच्छाओं को जरूर पूरा करूंगी। टैंग शैंग निंग रोंग रोंग को अब पहले वापस भेजता है क्योंकि यहाँ खड़े रहना उसके लिए खतरनाक हो सकता था। अब टैंग शैंग सोचता है कि जो गोल्डन ट्राइडेंट मार्क उसको गॉड ऑफ सी से मिला है वो unusual spirit power fluctuation show कर रहा है, यानी उसके स्पिरिट पावर बहुत अलग तरह से फ्लक्चुएट कर रही है। वो अब जीवू को लेकर मरमेड वुमन के सामने आता है और उनको ग्रीट करके कहता है कि आप अपना टेस्ट अब शुरू कर सकती हैं। वो उनको ग्रैंड सी डॉटर मास्टर कहकर पुकारता है और यहाँ से हमें उनका नाम भी पता चल जाता है, मर्मेड वुमन अपनी बांसुरी को निकालती है और सोचती है कि तांग शैंग बहुत ज़्यादा पावरफुल इंसान है, मुझे अपनी पूरी ताकत लगाकर ये बांसुरी बजानी होगी। अब वो अपनी सेवन सोल स्किल का यूज़ करते हैं। वो अपनी मार्शल सोल फॉर्म में आ जाती है और बांसुरी बजाना शुरू करती है। तांग शैंग ज़मीन पर बैठ जाता है और वो अपने आप को तैयार करने लगता है। मर्मेड वुमन अब अपनी नाइन स्पिरिट रिंग को भी यूज़ करती है और उसके साथ वो बांसुरी बजाती है। मर्मेड वुमन की नाइन स्पिरिट रिंग का नाम डिवाइन ट्यून ऑफ़ ओशन है। उनकी बांसुरी से अब अलग अलग तरह की साउंड वेव्स बाहर निकलने लगती हैं और वो बहुत शांत होकर अलग अलग स्वर निकालकर बांसुरी को परफेक्ट वे में बजा रही थी। ये सीन देखने में बहुत ज़्यादा स्मूथनिंग और बहुत अच्छा था। उनकी हमें ट्रू फॉर्म भी यहाँ देखने को मिल जाती है, जो बहुत ज़्यादा आइकॉनिक लुक दे रही थी। उनके साथ साथ उनकी मार्शल सोल अब अलग अलग इंस्ट्रूमेंट प्ले करने लगती है और बहुत डरावनी साउंड आने लगती हैं। वहाँ हज़ारों संख्या में अलग अलग प्राणी मर्मेड वुमेन का साथ देने के लिए अपने अपने सुर ताल मिलाकर बाजे बजा रहे थे और उनसे एक बहुत हाई फ्रीक्वेंसी की धुन उत्पन्न हो रही थी। ये सीन जितना ज़्यादा स्मूथनिंग था, उतना ही डरावना था, क्योंकि पूरा आइलैंड एक अलग तरह की एनर्जी से कवर हो गया था। टैंग शैंग के साथियों को भी इसकी ध्वनि और इसकी फ्रीक्वेंसी सहन नहीं हो रही थी। टैंग शैंग ने जीवू को कैट गर्ल के साथ मर्मेड वुमेन की ही बनाई हुई शील्ड के अंदर छोड़ दिया था, क्योंकि जीवू इस सबको सहन नहीं कर सकती थी। टैंग शैंग के पास बहुत हाई इंटेंसिटी की वॉइस आ रही थी, लेकिन वो शांत रहकर बैठा था और इससे अफेक्ट न होने की कोशिश कर रहा था। उसके आसपास का पूरा एनवायरनमेंट चेंज हो जाता है और हर तरफ़ अलग अलग सुरताल उसको अलग अलग तरीकों से परेशान करने लगते हैं। उसकी बॉडी के अंदर तक वो वॉइस पहुँच पा रही थी और उसका हर एक अंग वॉइस की फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग खुद को एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा था। टैंग शैंग का सी गॉड का वो सिंबल भी जोरों से रिएक्ट कर रहा था और वो टैंग शैंग को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था और फिर इसके बाद ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।